गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं Rajit Kumar आप सभी का स्वागत करता हूं YouTuition पे। आज हम पढ़ेंगे 25 दिसंबर से 31 दिसंबर तक के Weekly Current Affairs, जो आपके SSC, SSC, Banking, Railway, NTPC और स्टेट एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें, यहाँ आपको सही वीडियोस की नोटिफिकेशंस और पीडीएफ मिल जाएगी। आपको पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, वही फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन ये रहा, भारत और किस देश के बीच पहला द्विपक्षीय, जिसे हम कहते हैं बायलैटरल एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज, मतलब द्विपक्षीय हवाई युद्ध अभ्यास जनवरी 2023 में आयोजित किया जाएगा? तो सही आंसर आपका है इसमें ऑप्शन बी जापान। जी हाँ, जापान और भारत, ए, भारत दोनों मिलके बायलैटरल एयर एक्सरसाइज करेंगे जापान के अंदर 2023 में। आपको जानकारी दे दें कि इंडियन एयरफोर्स और Japanese air self defence force दोनों मिलके वीर गार्जियन की वीर गार्जियन 23 नाम की एक एक्सरसाइज करेंगे जनवरी 16 से जनवरी 26 के बीच में। और ये एक्सरसाइज <coughs> सॉरी ये एक्सरसाइज जापान के हाइकुरी एयरबेस और इरुमा एयरबेस पे होगी। वो आपको बता दें, इंडियन एयरफोर्स की वेस्टर्न कमांड से स्क्वाड्रन नंबर 220 से चार सुखोई थर्टी एम के आई, वन एक I L seventy eight mid air refueller और साथ ही डेढ़ सौ पर्सनल्स जाएंगे इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट करने। वहीं जापानीज एयरफोर्स की तरफ से चार एफ फिफ्टीन और चार F F two fighter jets participate करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। राइट टू रिपेयर पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो सही आंसर इसमें आपका है ऑप्शन डी पीयूष गोयल। जी हाँ, पीयूष गोयल जी ने राइट टू रिपेयर ना, नाम का ये पोर्टल लॉन्च किया है। ये आप देखते हैं ये पोर्टल है राइट टू रिपेयर। यहाँ आपको जितने भी, जैसे आपके कोई इक्विपमेंट है, जैसे आपका मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, इसमें अब आपको कोई भी अगर दिक्कत आ रही है तो यहाँ पे आप जाके जानकारी ले सकते हैं या अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं। और हमारी ये रहे पीयूष गोयल जी। तो आपको जानकारी दे दें इसके बारे में कि हमारे food food and consumer affair minister Piyush Goyal ji ने हाल ही में right to right to repair नाम का एक पोर्टल और साथ ही N T H mobile app और नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन सेंटर खोला है, का उद्घाटन किया है। और ये सब उद्घाटन नेशनल कंज्यूमर डे के अवसर पर हुआ है। और आपको बता दें, नेशनल कंज्यूमर डे की जो थीम थी इस बार की वो रही है effective disposal of cases in consumer commissions, मतलब हिंदी में अगर आप कहें तो उपभोक्ता आयोग में मामलों का प्रभावी निस्तारण। ठीक है, आपको बता दें इसकी शुरुआत 2 जुलाई 2022 में कर दी गई थी डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स द्वारा। इनकी जो कमेटी थी उस कमेटी ने ये सब काम शुरू कर दिया था इस, इस प्रोजेक्ट के ऊपर। और इस कमेटी को हेड कर रहे थे हमारे एडिशनल सेक्रेटरी निधि खरे जी।
जो कि इन्होंने पूरे जो आपका राइट टू रिपेयर है इसका पूरा फ्रेमवर्क पे इस पर इन्होंने काम किया है, ठीक है। और आपको बता दें जो उपभोक्ता आपका होता है कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉ है, इसके तहत आपके है अगर आपके शिकायत दर्ज करते हैं तो शिकायत एक शिकायत दर्ज को दर्ज करने के नब्बे दिन के अंदर और डेढ़ सौ मतलब मिनिमम आपके नाइन्टी डेज और मैक्सिमम आपके वन फिफ्टी डेज के अंदर आपकी जो परेशानी है या शिकायत है उसका आपको सोल्यूशन मिल जाना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस भारत भारतीय को फोर्ब्स ने शीर्ष 25 सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीटों में शामिल किया है? तो आपका सही आंसर इसमें आपका है option option B PV Sindhu. जी हाँ, पीवी सिंधु जी को रखा गया है among the top 25 highest paid female athletes Forbes की, फोर्ब्स द्वारा, ठीक है। आप देखते हैं फोटो है पीवी सिंधु जी का। तो आपको बता दें कि हमारी जो Indian national badminton star PV Sindhu हमारी एकमात्र ऐसी प्लेयर रही हैं जो इस लिस्ट के अंदर जिन्होंने अपनी कोई पोजीशन पाई है, उनकी जो इस लिस्ट में पोजीशन है वो ट्वेल्थ पोजीशन है, ठीक है। इस लिस्ट में ट्वेल्थ पोजीशन है और इसका नाम क्या है पूरा, तो इसका नाम है top twenty five of Forbes annual list of the world's highest paid female athlete, ठीक है। और आपको ये बता दें पीवी सिंधु जी, पीवी सिंधु जी 2016 टोक्यो ओलंपिक सिल्वर मेडलिस्ट हैं, साथ ही इन्होंने बारहवां पोजीशन हासिल की है। और वहीं जापान की नाओमी ओसाका इन्होंने इस लिस्ट में टॉप किया है। तो आपको ये लिस्ट की जानकारी दें, ये लिस्ट रही पूरे 12 लोगों की लिस्ट है। इसमें आप देखते हैं टॉप करने वाली रही हैं जापान की नाओमी ओसाका जो कि जापान से बिलोंग करती हैं और ये स्पोर्ट्स कौन सा खेलती हैं, टेनिस खेलती हैं। और इनकी जो नेटवर्थ रही है वो है 51.1 मिलियन डॉलर। वहीं आपकी सेकंड नंबर पर रही है सेरेना विलियम्स जो कि यूएसए की हैं, टेनिस प्लेयर, इनकी नेटवर्थ रही है 41.3 मिलियन डॉलर। और वहीं थर्ड नंबर पर रही है आपकी एलिन गू जो कि चाइना से है, ये है स्कीइंग से स्कीइंग के ऊपर इन्हें जो इनकी नेटवर्थ है वो है 20.1 मिलियन डॉलर, ठीक है। वहीं आप देखेंगे ट्वेल्थ पोजीशन पे जो कि इंडिया की पीवी सिंधु जी है, पीवी सिंधु जी हैं ट्वेल्थ पोजीशन पे, ये बैडमिंटन प्लेयर हैं और इनकी जो नेटवर्थ रही है वो 7.1 मिलियन डॉलर रही है, इसलिए इन्हें ट्वेल्थ पोजीशन मिली है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who has been honoured with the BCC sports personality of the year 2022 award, मतलब BCC sport personality of the year 2022 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो सी आंसर इसमें आपका है ऑप्शन सी बर्थ मेड। जी हाँ, बर्थ मीड जी को सम्मानित किया गया है। आप देखते हैं फोटो बर्थ मीड जी का, इन्हें सम्मानित किया गया है BBC sport personality of the year 2022 award से। आपको जानकारी दे दें कि बेथ मीड 2022 के लिए BCC sports personality of the year से सम्मानित करी गई हैं। वह प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट, साथ ही यूरो 2022 में टॉप स्कोरर रही हैं। और आपको बता दें बेथ मीड ने इंग्लैंड की <clears throat> फुटबॉल टीम जो है, फुटबॉल क्या नाम, England first major women's football trophy है वो जीती है, कहाँ पे, वेम्बली में जीती है, ठीक है, जो कि जनवरी, जर्मनी में हुई थी।
आपको बता दें, सत्तर, सत्ताईस वर्ष में 2022 के पुरस्कार के लिए BBC sports personality of the year के लिए वेन स्टोक और रोनी ओसुलिवन इसके लिए साथ में थे। मतलब ये लोग भी साथ में थे, ये बाकी सेकंड रनअप और ये थर्ड रनअप रही हैं, ठीक है। इन तीनों को इन्हें पछाड़ के मैथ बेड को ये अवार्ड मिला है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको है गोटा सोरा किस राज्य से संबंधित है, जिन्हें, जिन्होंने top Arena junior international badminton championship का खिताब जीता है? तो सी आंसर इसमें आपका है option, option C Arunachal Pradesh. जी हाँ, अरुणाचल प्रदेश के हमारे गोटा सोरा जी हैं, आप जितने फोटो फोटो उनका है ये, ये मात्र सात साल के हैं, इन्होंने जीता है गोटा सोरा, जो कि हमारे उभरते हुए सितारे हैं, बैडमिंटन के उतरते उभरते हुए सितारे हैं गोटा सोरा। इन्होंने मलेशिया में top arena junior international badminton championship में, जो कि अंडर नाइन श्रेणी में, अंडर नाइन श्रेणी में आता है, अरुणाचल प्रदेश और पूरे देश को का सम्मान बढ़ाया है, क्योंकि ये इन्होंने जीत लिया है। आपको बता दें, मलेशिया की दूसरी वीरता प्राप्त जेरिल तेह को हरा के सोरा ने, सोरा ने जे, जेरिल तेह को हराया है इक्कीस पाँच इक्कीस सोलह से, और ये चैंपियन अपने नाम कर ली। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वस्ति सिंह को एकलव्य पुरस्कार 2022 मिला है, वह किस खेल से संबंधित है? तो सी आंसर आपका है option, option C D sorry cyclist. जी हाँ, ये साइकिलिस्ट से संबंधित है। आप देखते हैं फोटो है आपका स्वस्ति सिंह जी का। आपको बता दें, जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय साइकिलिस्ट स्वस्ति सिंह जी हैं, इन्हें वर्ष 2022 के लिए तीसवें एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और ये पुरस्कार I M F A, I M F A charitable wing जो है, जिसे हम कहते हैं आई इम्पैक्ट या कह, इम्पैक्ट कह सकते हैं या I M P A C T कहते हैं, इसके द्वारा बनाया गया था, ठीक है। और आपको बता दें, स्वास्थ्य को भुवने-, भुवनेश्वर में आयोजित एकलव्य पुरस्कार समारोह में प्रसिद्ध एक आपका सिटेशन जिसे हम कहते हैं प्रतिष्ठित पत्र और 5 लाख रुपए नगद दिए गए हैं, ठीक है। और इन्हें क्या नाम है, हमारी जो साइकिलिस्ट हैं स्वास्थ्य, स्वास्थ्य सिंह, सिंह जी, उन्होंने राष्ट्रीय स्तर पर 2 स्वर्ण पदक मतलब गोल्ड मेडल, साथ में 2 रजत पदक जीते हैं। और आपको बता दें, यह पुरस्कार हर साल युवा खेल प्रभावियों को लिए दिया जाता है। कौन सा आपका एकलव्य पुरस्कार जो है, आपको जो हमारे युवा प्लेयर हैं, यंग प्लेयर्स जो आपके हैं, यंग स्पोर्ट टैलेंट है, उसको और ज़्यादा निखारने के लिए ये क्या नाम है, अवार्ड दिया जाता है। और इसकी शुरुआत 1993 में करी गई थी, ठीक है, और किसके द्वारा, आई इम्पैक्ट द्वारा करी गई थी। और ये आपको बता दें, उड़ीसा का एक बहुत ही प्रतिष्ठित एक राष्ट्रीय पुरस्कार जैसा, मतलब ये आप मान चले तो ये अवार्ड उड़ीसा का अवार्ड है, उड़ीसा में ये अवार्ड दिया जाता है। और ये इस अवार्ड की जो आप वैल्यू समझ लीजिए वो नेशनल लेवल के बराबर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लोसर महोत्सव किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जा रहा है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी लद्दाख में। जी हाँ, लद्दाख में लोसार महोत्सव मनाया जा रहा है।
आप देखते हैं ये फोटो है लोसार महोत्सव की। और आपको जानकारी दे दें कि जो लद्दाख में लोसार महोत्सव तिब्बत बौद्ध धर्म के परंप जो है उनके लिए मनाया जाता है। और ये इनका नए साल की जो शुरुआत होती है ना, तो स्टार्ट नए साल की स्टार्ट शुरुआत पे ये महोत्सव मनाया जाता है। इस महोत्सव का नाम होता है लोसर महोत्सव तिब्बती बौद्ध धर्म, मतलब तिब्बत के बौद्ध जो बौद्ध धर्म मनाते हैं उनके हिसाब से ये नए साल की शुरुआत अभी हो गई है। आपको बता दें कि जो लद्दाख में बुद्धिस्ट समुदाय द्वारा है उनके द्वारा ये महोत्सव मनाया जाता है। और बता दें कि लोसर तिब्बत चंद्र कैलेंडर के अनु, के अनुसार कि इसके पंद्रह दिन का त्यौहार होता है। ये आपका जो लोसर फेस्टिवल ये पंद्रह दिन का त्यौहार होता है, जो कि तिब्बत कैलेंडर में ग्यारह महीने के हिसाब से होता है। मतलब जैसे आप देखेंगे अपने कैलेंडर में तो हमारा बारह महीने का होता है, पर तिब्बती कैलेंडर के हिसाब से खाली ग्यारह महीने का ही कैलेंडर होता है, ठीक है। और इस इसे जो पहला दिन जो होता है, इस कैलेंडर के हिसाब से जो पहला दिन होता है आपको, उसी दिन को हम कहते हैं लोसर महोत्सव, ठीक है। आपको बता दें लोसर एक तिब्बती शब्द है जिसका अर्थ होता है नया साल। और वहीं साथ में लद्दाख के अन्य फेस्टिवल भी हैं, जैसे फयांग, फयांग सत्तेसुदुप फेस्टिवल आपका हो गया, डोसमोच फेस्टिवल और आपका हो गया हेमिस फेस्टिवल। ये और हमारे कुछ अन्य लद्दाख के फेस्टिवल हैं, आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम में कुछ पूछ भी पूछा जा सकता है। जरूरी नहीं कि यही फेस्टिवल पूछा जाए, आपसे ये फेस्टिवल भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा क्योंकि ये लद्दाख से संबंधित है और लद्दाख का भी नाम हाल ही में आ रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Which jail food in Uttar Pradesh has been given five star rating by F S S A I, मतलब F S S A द्वारा, F S S A I द्वारा उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश की किस जेल को भोजन, भो, भोजन में फाइव स्टार रेटिंग दी गई है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ए बुलंदशहर। जी हाँ, बुलंदशहर को इसमें फाइव स्टार रेटिंग दी गई है। आप देखते हैं ये बुलंदशहर जेल है, इसको फाइव स्टार रेटिंग मिली है, ठीक है। और इसका जो खाना है आप देखते हैं भोजन जो है उसके जो उसके खाने को फाइव स्टार रेटिंग दी गई है, मतलब ये इसका जो इस जेल का जो खाना है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का खाना मिलता है यहाँ पे इसका मतलब। तो आपको बता दें उत्तर प्रदेश की बुलंदशहर जेल को भारतीय, जिसे हम कहते हैं food safety and standard authority of India, जिसे हिंदी में कहेंगे भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण, इसे हम शॉर्ट में कहते हैं एफ एस एस सी आई, इसके द्वारा पाँच फाइव स्टार रेटिंग दी गई है। और इसके जो नाम रखा गया है, टैग भी दिया गया है, उस टैग का नाम है ईट राइट कैंपस, ठीक है। और वहीं आपको बता दें कि F F S I team की जैसे है ना, उन्होंने जो इसकी जो किचन, जो इसकी जो आपका जेल है, उस जेल की जो किचन क्वालिटी है, आपका उनका स्टोरेज और हाइजीन, इन सभी स्टैंडर्ड्स को चेक किया है। और इन्हीं के तहत बुलंदशहर जो प्रिजन है उत्तर प्रदेश का, उसे फाइव स्टार रेटिंग दी गई है। और इससे पहले ये five star rating Farrukhabad jail को मिल चुकी है। तो मतलब उत्तर प्रदेश के टोटल दो जेलों को, दो जेलों को फाइव स्टार रेटिंग मिली है। तो कौन कौन से हैं? एक है फर्रुखाबाद और अब कौन सा हो गया, अब हो गया बुलंदशहर आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आपका है धर्मदुम भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है, यह किस राज्य में है? तो आपको बता, सही आंसर है आपका है ऑप्शन ऑप्शन सी केरल। जी हाँ, केरल राज्य में है ये धर्मदुम जो है, मतलब इस पूर्ण पुस्तकालय मतलब क्या हो गया आपका कि इस जो धर्मदुम जगह है ये पूरी तरह से पूरा कंप्लीटली पूरे आपके समझिए पूरे आपके क्षेत्र पड़ते हैं, एरिया पड़ता है उसके अंदर, ठीक है, इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर उस सभी डिस्ट्रिक्ट में हर छोटे छोटे गाँव में, कस्बों में सभी जगह पे लाइब्रेरी बन गई है। तो इसलिए क्या है, अभी एक तरह से एकदम पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन मतलब फुल फुल लाइब्रेरी कंसिस्टेंसी बन गई है जो इंडिया की पहली और भारत की पहली ऐसा वो बना है, ठीक है। धर्मदुम पहला, भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बन गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2022 में किस भारतीय को बेन बे, बे, बेरेस स्पॉटलाइट अवार्ड मिला है? तो सी आंसर आपका है option option D doctor Kartika Rajiv. जी हाँ, आप ये फोटो देखते हैं डॉक्टर कार्तिका राजीव, इनको मिला है Ben Barres spotlight award of award 2022। ठीक है, आपको जानकारी देते हैं, आगे बढ़ते हैं। Who has become the chairman and CEO of the railway board? Means railway board के अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो सी आंसर आपका है option option C Anil Kumar Lahoti. जी हाँ, अनिल, ये फोटो जी है, फोटो है अनिल कुमार लाहोटी जी का, इनको बना दिया गया है chairman and chief executive officer of Indian railway board का। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य के मुंडेरा बाजार और तेलिया अफगान का नाम बदल गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। जी हाँ, उत्तर प्रदेश के जो आपका मुंडेरा बाजार है और तेलिया अफगान जो है इसका नाम बदल दिया गया है। तो आपको बता दें कि हमारे जो गोरखपुर में जगह पड़ती है, गोरखपुर जिले के मुंडेरा बाजार, जो मुंडेरा बाजार नगर पालिका परिषद का नाम बदल के चोरी चौरा कर दिया गया है। वहीं जो कि और जो आपका क्या नाम है <clears throat> तेलिया अफगान है, जो तेली तेलिया अफगान है, इसका नाम बदल कर दिया गया है तेलिया शुक्ला। ठीक है, अफगानी जगह कर दिया गया है, शुक्ला कर दिया गया है इसका। ठीक है, और ये सब आपका जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इनके द्वारा एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट प्राप्त जारी किया गया है, जिसके तहत इनका नाम बदल दिया गया है। तो याद रखिएगा कि ये कौन से जो आपके मोढेरा बाजार और तेलिया अफगान है, ये जगह कहाँ पड़ती है आपकी? तो उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर, गोरखपुर जिले में पड़ते हैं। ठीक है, और इनका नाम बदले क्या कर दिया गया, अब एक का नाम जो आपका मुंडेरा बाजार है इसका नाम, इसका नाम करके दिया है चोरी चोरा कर दिया गया है। वहीं तेलिया अफगान का नाम करके नाम बदल दिया गया, उसका नाम कर दिया गया है तेलिया शुक्ला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
विश्व के सर्वश्रेष्ठ भोजन की सूची में भारत का कौन सा स्थान स्थान है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन सी फिफ्थ स्थान है। जी हाँ, बेस्ट और आप देखें वर्ल्ड के बेस्ट फूड में तो उसमें इंडिया का फिफ्थ पोजीशन मिला है। इसमें इटली टॉप करने वाला कंट्री है, ग्रीस सेकंड नंबर पे है, स्पेन थर्ड नंबर पे और जापान फिफ्थ नंबर पे है और इंडिया जापान फोर्थ नंबर पे और इंडिया फिफ्थ नंबर पे है। ठीक है, इंडिया का total five point four point five four point मिले हैं। वहीं आपके जो जापान है इसे 4.59 और स्पेन को 4.59 लगभग लगभग बराबर पॉइंट मिले हैं। और सबसे हाईएस्ट पॉइंट नंबर पर रहे हैं तो वो इटली रहा है 4.72, मतलब टोटल फाइव में से रेटिंग दी गई है। तो फाइव में से जो रेटिंग रही है वो हमारे ई रेटिंग सबको दी गई है अलग अलग, और उस रेटिंग के हिसाब से इंडिया विश्व का पांचवा सबसे अच्छा खाना है। तो उसे हम कुजीन्स कहते हैं। कुजीन को होता है खाना, मतलब कुजीन बेस्ट कुजीन मतलब खाना आपका। तो कुजीन का मतलब याद रखिएगा, तो कुजीन मतलब खाना। तो सबसे अच्छा खाना कहाँ का है, तो उसमें सबसे अच्छा खाना इटली का बताया गया है, उसके बाद ग्रीस का, फिर स्पेन का, फिर जापान और पाँचवें नंबर पे भारत का खाना बताया गया है सबसे अच्छा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस संस्थान के विशेषज्ञों ने कृत्रिम हृदय तैयार किया है, मतलब किस which institutes expert have prepared the artificial heart. तो आपको बताना है कि किस इंस्टीट्यूट ने आर्टिफिशियल हार्ट बना लिया है। तो सी आंसर आपका है ऑप्शन सी आईआईटी कानपुर। जी हाँ, आईआईटी कानपुर ने एक टोटली आर्टिफिशियल हार्ट बनाया है, मतलब आपका दिल बनाया है। ठीक है, ये आप देखते हैं फोटो, ये फोटो है एक आर्टिफिशियल हार्ट की और एक ये फोटो है आपके एक जो आपका ओरिजिनल हार्ट होता है जो हमारे इंसानों के अंदर होता है। ये फोटो है आपका ओरिजिनल हार्ट का, आपका ये ओरिजिनल हार्ट ऐसा होता है। वहीं एक आर्टिफिशियल मतलब जो ह्यूमन मेड है वो आपका दिल ऐसा होगा। ठीक है, इस तरह से काम करता है वो। जैसे आप आपके यहाँ दिल के जो दिल की जगह क्या है मशीन फिट कर दी जाती है जो है आपका क्या है पूरे शरीर में आपका खून के बहाव को बनाए रखता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which state the मन Mananala Nal Nallathoru Mandaram scheme has been launched. तो किस राज्य में मनानला <coughs> सॉरी नल्लाथोरू मंदरम योजना शुरू की गई है? तो सी आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन बी तमिलनाडु। जी हाँ, तमिलनाडु राज्य ने ये स्कीम शुरू करी गई है। ठीक है, चलिए आगे बता आगे बढ़ते हैं। Who was who has won his first national boxing championship, मतलब अपनी पहली राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप किसने जीती है? तो सही आंसर आपका है option option D Nikhat Zareen. जी हाँ, निखत जरीन, ये फोटो सकते हैं इनका। इन्होंने अपनी पहला नेशनल बॉक्सिंग बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीता है अपने पूरे करियर का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Who has been appointed as the chairman of the National Highway Authority of India, means भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर आपका है option option A Santosh Kumar Yadav. जी हाँ, संतोष कुमार यादव, या फोटो सकते हैं उनका। संतोष कुमार यादव जी को अपॉइंट किया गया है chairman of National Highway Authority of India का, मतलब एन ए एच I का जो चेयरमैन है वो बन गए हैं संतोष कुमार यादव जी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
लोकायुक्त विधेयक पर पारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन, कौन सा बन गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। जी हाँ, महाराष्ट्र देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने लोकायुक्त बिल पास कर दिया है अपने राज्य के अंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं। धनु जत्रा किस राज्य में शुरू हुई है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन सी उड़ीसा। जी हाँ, उड़ीसा राज्य में धनु जत्रा ये शुरू करा गया है। आपसे धनु जत्रा भी कहते हैं या धनु यात्रा भी कह सकते हैं। तो या, यात्रा को ही यात्रा कहते हैं। तो धनु यात्रा शुरू की गई है। ये एक वार्षिक नाटक अधिकरण आधारित, मतलब वार्षिक नाटक आधारित खुली हवा में, मतलब ओपन एयर में, मतलब खुले पूरी करा जाता है, बड़ी जगह में किया जाता है। नाटक प्रदर्शन है जिसे बरगढ़ उड़ीसा में किया जाता है। आपको बता दें बारगढ़ नगर में, बारगढ़ नगर पालिका के आसपास आठ किलोमीटर के दायरे में फैला है। ये दुनिया का सबसे बड़ा ओपन थिएटर है। तो आप समझ लीजिए कितना बड़ा थिएटर होगा जो पूरे आठ किलोमीटर एरिया के में फैला हुआ है, जिसका नाम Guinness book of world record में भी शामिल है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन जरूर आ सकता है कि धनु यात्रा किस राज्य से संबंधित है, और या आप कह सकते हैं या ऑप्शन दिया जाए कहीं कि इनमें से किसको Guinness world book, Guinness book of world record में रजिस्टर्ड है जो। ठीक है, तो याद रखिएगा कि धनु यात्रा जो है वो Guinness book of world record में रजिस्टर्ड है। साथ ही ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा large world's largest open theatre open air theatre है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which country has installed the world's first fully functional sand battery? Means किस देश ने दुनिया की पहली पूरी तरह कार्यात्मक कार्यक्रम कार्यात्मक सैंड बैटरी स्थापित की है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन ऑप्शन ए फिनलैंड। जी हाँ, फिनलैंड ने वर्ल्ड की पहली फुली फंक्शनल सैंड बैटरी बनाई है। आपको जानकारी दिए सैंड बैटरी क्या होता है सर? सैंड बैटरी ये होता है जैसे आप, जैसे कोई इलेक्ट्रिसिटी है, आपने इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करी आपने ग्रीन पावर से। ग्रीन पावर कैसे हुई? जैसे आपने सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी से हमने कोई एनर्जी इकट्ठी कर, जनरेट करी, उसमें से जो टोटल एनर्जी जनरेट हो रही है आपकी कितनी? हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट एनर्जी जनरेट हुई है, उसमें तीस परसेंट बैटरी जो है आपकी यहाँ चली जाती है, मतलब डायरेक्ट आपको घरों में सप्लाई कर दी जाती है। वहीं जो आपकी बची हुई सेवेंटी परसेंट जो बिजली बची है सेवेंटी परसेंट, ठीक है, वो आपकी क्या नाम है, उसको सैंड बैटरी में भेज दिया जाता है। सैंड बैटरी में भेज दिया जाता है। ऐसा काम क्या होता है, इसका एक काम ये होता है कि यहाँ पे इस बड़े बड़े एक आप समझिए कि बड़े बड़े से वो ड्रम से होंगे जिसमें सैंड भरी होगी, और उसका काम होता है कि उसको गर्म कर देना, मतलब उस सैंड को गर्म करता है। एक तरह से क्या करेगा, आपकी एनर्जी को स्टोर करेगा। तो वही एनर्जी आप बाद में जब विंटर्स टाइम आता है, जब आपका जो मतलब सोलर एनर्जी आपकी सही से काम नहीं कर रही होती, जब आपकी धूप नहीं निकल रही होती, तो उस टाइम आपकी एनर्जी कम बनती है, आपके सोलर पैनल से आपकी इलेक्ट्रिसिटी कम जनरेट हो पाती है, तब आपकी ये सैंड बैटरी है वो आपको पावर सप्लाई कर सकता है आपके घरों में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Who has been appointed as the interim central vigilance commissioner? Means means अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन सी प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। जी हाँ, ये आप देखते हैं फोटो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी को, इन्हें अपॉइंट किया गया है इंटरिम सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, ठीक है, सेंटर द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। In which state the world's world class kayaking canoeing academy will be set up? Means विश्व स्तरीय कायाकिंग केनोइंग अकादमी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन सी उत्तराखंड में। जी हाँ, उत्तराखंड में ये शुरू की जाएगी। आप देखिए कायाकिंग मतलब क्या होता है, एक स्पोर्ट होता है कायाकिंग, पानी का स्पोर्ट होता है जिसमें आप कह सकते हैं बोटें, ऐसी पतली पतली सिंगल सिंगल वाली बोटें यूज की जाती हैं और इनमें क्या आपकी रेस करवाई जाती है, ठीक है। तो ये एक स्पोर्ट्स है, ये इंटरनेशनल स्पोर्ट है और अब ये भारत में भी शुरू किया जाएगा उत्तराखंड के अंदर। तो आपको जानकारी दे दें कि उत्तराखंड के टेहरी में, टेहरी में विश्व स्तरीय कायाकिंग केनोइंग अकादमी स्थापित की जाएगी। केंद्रीय ऊर्जा और नवीन और नवीकरण मतलब कहते हैं union minister of power and new and renewable energy R K Singh ने विश्व स्तरीय कायाकिंग अकेडमी की घोषणा की है। इन्होंने इसकी घोषणा करी है। और आपको बता दें मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने टेहरी झील में राष्ट्रीय championship Tehri water sport cup का उद्घाटन किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला गौरी अम्मा पुरस्कार किसे मिला है? तो सही आंसर आपका है option option C doctor Elida Guevara. जी हाँ, जो आपकी क्या नाम क्यूबा की रहने वाली डॉक्टर एलिडा गुएरा जी को मिला है फर्स्ट गौरी अम्मा अवार्ड। ठीक है, तो पहला ही बार ये अवार्ड शुरू की गई और पहला अवार्ड दिया गया है किसको, जो आपकी क्यू, क्यूबन एक्टिविस्ट हैं, एडवोकेट हैं साथ में ये, इन्हें इनका नाम है डॉक्टर एलिडा गुएरा, इनको दिया गया है गौरी अम्मा अवार्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें कि प्रसिद्ध क्यूबा की सामाजिक कार्यकर्ता और मानवाधिकार अधिवक्ता एलिडा गौरा को के एलिडा गौरा को के आर गौरी अम्मा फाउंडेशन द्वारा के आर गौरी अम्मा नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, और आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पिनरई पिनरई विजयन जो कि पाँच पाँच जनवरी को ये सम्मान उनको देंगे और इसके तहत इन्हें तीन हजार डॉलर और एक प्रतिमा मतलब एक सिटेशन और एक प्रस्तुत प्रस्तुति मतलब सिटेशन और एक स्टैचू दिया जाएगा इनको, मतलब एक ट्रॉफी दी जाएगी इन्हें। ठीक है, आपको बता दें डॉक्टर एलिडा एलिडा जो है वो क्यूबा की मेडिकल मिशन की एक सक्रिय सदस्य भी सदस्य हैं और जो लैटिन अमेरिका में बच्चों के स्वास्थ्य प्रोफाइल को बेहतर बनाने के लिए काम करती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
Forks in the road, forks in the road my days at RBI and beyond नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी सी रंग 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 राजन जी, ठीक है। तो आप फोटो देखते हैं, उनका फोटो है और ये उन्हीं बुक की बुक का और फोटो भी यही है। तो इन्होंने ये बुक लिखी है fork in the road my days at RBI and beyond. इस इस बुक में इन्होंने अपने आरबीआई में रह, रहते हुए दिनों के बारे में बात करी कि कैसे उन्होंने काम किया, कि कैसे आरबीआई काम करती है और उसके बारे में बहुत जानकारी दी है, ठीक है। ये ये बुक इनकी तीन वॉल्यूम आई है, तो आपको बता दें इनकी बुक जो आई है उनके तीन वॉल्यूम है। तो इस बुक के वॉल्यूम जो है वो तीन वॉल्यूम होंगे, ठीक है। तो वॉल्यूम वन, वॉल्यूम टू और वॉल्यूम थ्री, तीन वॉल्यूम होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत की ओर से आईसीसी टी ट्वेंटी के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में किसे नामित किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी सूर्य कुमार यादव। जी हाँ, सूर्य कुमार यादव जी, जी को अपॉइंट किया गया है आईसीसी द्वारा टी ट्वेंटी फॉर्म में बेस्ट प्लेयर के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेना के इंजीनियरिंग इन चीफ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी अरविंद वालिया। जी हाँ, अरविंद वालिया जो है, आप देखते हैं फोटो उनका, अरविंद वालिया जी, इन्हें अपॉइंट किया गया है chief engineer chief engineer in chief of Indian army. चलिए आगे बढ़ते हैं। मंगदेचू जल जल विद्युतीय परियोजना किस देश को सौंपी गई है? तो आपको बता दूँ मंगदेशु हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो किस देश को हैंडओवर कर दिया गया है भारत द्वारा? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन डी बी भूटान को। जी हाँ, भूटान को ये हैंडओवर कर दिया गया है। आपको बता दें जो मंगदेशु हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है ये भारत ने बनाया था बांग्ला भूटान के अंदर, और अब ये क्या नाम है भूटान को समर्पित कर दिया गया है भारत द्वारा। तो ये आप सकते हैं डैम का फोटो है, ठीक है। और आपको जानकारी दे दें कि भारत द्वारा सहायता प्राप्त करके 720 मेगावाट का मंगदेचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है, इसे बना दिया गया है और इसको हैंडओवर कर दिया गया है ड्रुक ग्रीन पावर कॉर्पोरेशन जो कि भूटान के अंदर है, जिसे हम कहते हैं शॉर्ट में डीजीपीसी, जो भूटान के अंदर आपके जितने भी हाइड्रो पावर हाइड्रो जो डैम है ये, इस डैम को संभालेगा और इसकी इलेक्ट्रिसिटी को यूज करेगा, ठीक है। तो ये इसे भूटान कहाँ का है? भूटान का है, इसे सौंप दिया गया है। और आपको बता दें इंडिया भूटान का आपका ये टोटल चौथा ये मेगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है, ठीक है। टोटल चार प्रोजेक्ट हम कर चुके हैं भूटान के साथ मिलके। और इस प्रोजेक्ट इस हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम के ऐड होने से जो भूटान की पावर कैपेसिटी है वो 44 परसेंट बढ़ जाएगी अब। चलिए आगे बढ़ते हैं।
राजीव वडियाल को किस देश के राष्ट्रीय अंतरिक्ष परिसर परिषद सलाहकार समूह में शामिल किया गया है? Means Rajiv Vadiyal has been include in which national in include in the National Space Council advisory group of which country? तो सही आंसर आपका है ऑप्शन सी अमेरिका। जी हाँ, अमेरिका के जो आपकी है National Space Council advisory group, इसमें इनको अपॉइंट किया गया है अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस द्वारा। आप देखते हैं ये फोटो है उनका, किनका? राजीव वडियाल जी का। ये इंडो अमेरिका है, मतलब इंडिया में इंडिया में जन्मे और अमेरिका में रहने वाले राज, राजीव वडियाल जी हैं। इनको अपॉइंट किया गया है एज अ, इनको इंक्लूड कर दिया है National Space Council advisory group के अंदर इंक्लूड कर लिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के लिए बस इतना रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारी वीडियो शेयर जरूर करें जिससे कि ये बाकी लोगों के पास भी पहुंच सके। चलिए, जय हिंद।